किसान साथियों, आज हम आए हुए हैं गन्ने के खेत में और देखिए गन्ने की यहाँ पर फसल ना गिरे इसकी वजह से गन्ने को अच्छी तरह बांध दिया गया है और इस तरह से आप देखेंगे बहुत अच्छे से इसकी बंधाई भी कर दी गई है। आज मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा, गन्ने की फसल में न आपको टिड्डा दिखेगा, नहीं आपको कोई रस चूसक कीट दिखेगा और फसल में आपको मात्र 200 ml की ये दवा डाल देनी है और गन्ना भी आपको लाठी जैसा लंबा होगा, बम्पर पैदावार होगी और जबरदस्त मुनाफा आपको होगा। तो किसान साथियों, आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं और वीडियो में बताई गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक दें, एक कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो किसान साथियों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। बरसात के मौसम में गन्ने की फसल में कई तरह के कीट लगने शुरू हो जाते हैं और ये जो कीट जो होते हैं ये पत्तियों को कुतरने के साथ साथ पत्तियों का रस भी चूसना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से जो गन्ना है वो काफी ज्यादा कमजोर हो जाता है और इसका सीधा असर हमारी जो गन्ने की फसल के उत्पादन पर पड़ता है। इसलिए इन कीटों का नियंत्रण करना बेहद जरूरी हो जाता है। और गन्ने की फसल में जो रस चूसक कीट है, मिलीबग है और पत्तियां कुतरने वाला टिड्डा है, आर्मी वर्म है, ये बरसात के मौसम में काफी ज्यादा प्रभावी हो जाते हैं और इनकी रोकथाम करना बेहद जरूरी होता है। किसान साथियों, आप गन्ने में जिस तरह देख रहे हैं, ये गन्नों में जो पोरियां हैं ये पोरियां बननी शुरू हो गई हैं। तो इस तरह से यदि अब जब पोरियां बननी शुरू हो जाती हैं तो गन्ने में जो मिलीबग कीट है वो गांठों पर चिपक कर उनका रस चूसना शुरू कर देता है और जिसकी वजह से जो हमारा गन्ने का पौधा वो बहुत ज्यादा कमजोर होना शुरू हो जाता है, उसकी जो पत्तियां हैं वो काली पड़नी शुरू हो जाती हैं और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बाधित होने की वजह से धीरे धीरे पौधा बिल्कुल नष्ट हो जाता है। और इसी तरह से पत्तियों को कुतरने वाला जो टिड्डा है, आर्मी वर्म भी फसल को हमारी को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाता है। और ये जो कीट हैं, रस चूसक कीट हैं, पत्ती कुतरने वाले जो कीट हैं, ये हमारी फसल को काफी नुकसान पहुंचाते हैं, इसीलिए हमारी फसल को भारी नुकसान भी पहुंचाते हैं और समय पर इनका नियंत्रण करना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। और यदि हम इसके नियंत्रण के बारे में बात करें तो आपको 5 लीटर क्लोरोपायरीफॉस 20 EC को 1000 लीटर पानी में घोलकर प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अपनी गन्ने की फसल में छिड़काव करना चाहिए, या फिर आप 750 ml rocket 1000 litre पानी में घोलकर आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, या फिर इमिडाक्लोप्रिड 200 ml दवा को 1000 लीटर पानी में घोलकर अपने गन्ने की फसल में आप उसका छिड़काव कर सकते हैं। यदि आप इन छिड़कावों को इस तरह से कर देते हैं तो आपकी फसल में लगने वाले जो रस चूसक कीट है, टिड्डा है, पत्ती कुतरने वाले जो कीट हैं वो नष्ट हो जाते हैं और आपकी पैदावार भी बम्पर होती है। तो किसान साथियों, इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दे रहा था गन्ने की फसल में लगने वाले रस चूसक कीटों की, टिड्डों की हम कैसे उनको कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे नियंत्रित कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को एक लाइक दें, एक कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में आप बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो किसान साथियों, गन्ने के संबंध में पहले बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो उन वीडियो को देख सकते हैं। दो वीडियो का जो लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा, उन वीडियो को जरूर से देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी उस वीडियो में दी गई है। फिलहाल यहाँ तक वीडियो को पूरा पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं ऐसी एक नई वीडियो में, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार। जय जवान जय किसान।